मंगल मैत्री आप सभी को कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज के हमारे प्रकरण का नाम है विराम चिन्ह। विराम शब्द का अर्थ होता है रुकना, आराम करना, ठीक है। तो जैसे हम चलते चलते कहीं पर रुककर थोड़ा विश्राम करते हैं, आराम करते हैं और फिर दोबारा से चल देते हैं, उसी प्रकार भाषा में भी अल्प विराम, अर्ध विराम, पूर्ण विराम आदि कई प्रकार के पड़ाव होते हैं, जिनके प्रयोग से हम अपनी भाषा को सार्थक और शुद्ध बनाते हैं। तो बोलते लिखते समय हम यदि विराम चिन्हों का प्रयोग नहीं करते तो सामने वालों को अच्छे से समझ नहीं आता। तो हमें क्या करना चाहिए, चिन्हों का प्रयोग करके ही बोलना चाहिए और चिन्हों का प्रयोग करके ही लिखना चाहिए, तो ही वो शुद्ध रूप से लिखा हुआ या बोला हुआ माना जाता है, ठीक है। तो विराम चिन्ह की परिभाषा है, भाषा में भावों अथवा अर्थ की स्पष्टता के लिए। भाषा में भावों यानी भाव जो हमारे होते हैं, अंदर से जो निकलते हैं, और अर्थ जो हम बताते हैं, जैसे मैं बता रही हूँ, कि स्पष्टता के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग होता है वे विराम चिन्ह कहलाते हैं, ठीक है। आप सबको समझ आ गया होगा कि जैसे इतना सुंदर मैंने आपको उदाहरण दिया है कि चलते चलते अगर हम थक जाते हैं तो हम कहीं पर रुक कर विश्राम करते हैं, उसी प्रकार भाषा में भी लिखते लिखते थोड़ा सा विश्राम लिया जाता है। कहीं पर अर्ध विराम, कहीं पर अल्प विराम, कहीं पर पूर्ण विराम, कहीं पर प्रश्नवाचक चिन्ह, कहीं पर उद्धरण चिन्ह, कहीं पर लाघव चिन्ह, कहीं पर हंस पद चिन्ह, कहीं पर निर्देशन चिन्ह। ऐसे चिन्हों का प्रयोग करके हम अपनी भाषा को शुद्ध रूप से लिखते हैं, ठीक है। तो विराम चिन्ह के प्रकार बारह प्रकार माने गए हैं, इसके हैं ही बारह प्रकार। पूर्ण विराम, अल्प विराम, अर्ध विराम, प्रश्न सूचक चिन्ह, विस्मयादि सूचक चिन्ह, निर्देशक चिन्ह, विवरण चिन्ह, योजक चिन्ह, लाघव चिन्ह, उद्धरण चिन्ह, कोष्टक चिन्ह और हंसपद चिन्ह। ये हमारे विराम चिन्ह के बारह प्रकार होते हैं। आज मैं आपको इसके नोट्स भेज रही हूँ जो आपको अच्छे से अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं और याद करने हैं। धन्यवाद।